अस्सलाम वालेकुम। Food Farmaish में आज हम बनाएंगे mutton stew, जो खाने में बहुत ही जायकेदार होता है। तो इस रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए। Mutton stew बनाने के लिए मैंने यहाँ प्रेशर कुकर में लिया है तीन टेबलस्पून तेल और आधा टुकड़ा बादियान का फूल, आधा टुकड़ा जावित्री, चार से पाँच लौंग, दस से बारह काली मिर्च, एक तेज़पात, एक टुकड़ा दालचीनी, एक इलायची, दो हरी इलायची, एक टेबलस्पून ज़ीरा और दो सूखी मिर्ची को मैंने बारीक कट कर लिया था। ये सारी चीज़ों को डाल देंगे तेल में और फ़ौरन ही हम उसमें ऐड कर देंगे प्याज। यहाँ पर मैंने चार बड़ी प्याज ली है जिसे स्लाइस में पतला पतला कट कर लिया था, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। यहाँ पर प्याज की क्वांटिटी जो है हम हमेशा गोश्त की क्वांटिटी के बराबर रखते हैं। जितना आपने गोश्त लिया है उसके अकॉर्डिंग ही आपको प्याज लेनी है। अच्छा, यहाँ प्याज को आपने गोल्डन नहीं करना, बस उसको हल्का गुलाबी करना है। ये हमारी प्याज हल्की गुलाबी हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे गोश्त। मैंने यहाँ पर 400 ग्राम बकरे का गोश्त लिया है, इसे भी हम उसमें ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद आपने इसे अच्छी तरीके से भूनना है। ये स्ट्यू जो है बहुत ही टेस्टी, बहुत जायकेदार बनता है। आप इसे बनाएंगे तो आपके घर में हर कोई इसे ज़रूर पसंद करेगा इंशाल्लाह। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए, यहाँ पर मैंने ऐड किया है नमक टेस्ट के according. Two and half teaspoon मैंने यहाँ पर डाला है कुटा हुआ धनिया का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड किया है और इसे हम अच्छी तरीके से सबको मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को आपने हाई पर ही रखना है। अभी फ़िलहाल हमें इसे मीडियम नहीं करना। हाई फ्लेम पर आप इसे अच्छी तरीके से भूनिए। फिर इसमें डाल दीजिए एक टेबलस्पून अदरक लहसुन को मैंने बारीक चॉप कर लिया और चार से पाँच हरी मिर्चों को इस तरीके से कट कर लिया। ये चॉप किए हुए जो अदरक लहसुन हम इसमें डालते हैं ना, तो इससे इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है एक टमाटर। आपने इसे इतना पकाना है कि जो गोश्त है उसका पूरा पानी सूख जाए और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, ये इसे हम पका रहे हैं हाई फ्लेम पर और गोश्त का जो पानी है वो पूरी तरीके से सूख चुका है और जो हमारे टमाटर है वो भी सॉफ्ट हो गए हैं। तो इस स्टेज पर हमने इसमें ऐड कर देना है पानी एक गिलास।
और पानी ऐड करने के बाद आप इस कुकर की लिड लगा दीजिए और हाई फ्लेम पर एक सीटी आने दीजिए, फिर लो फ्लेम करके आप इसे 10 से 15 मिनट पकाइए। गोश्त जो है हमारा पक चुका है। अब यहाँ पर हमें ऐड करना है तीन टेबलस्पून दही और एक टेबलस्पून फ्रेश क्रीम इसमें मैंने ऐड किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, टोटली स्किप कर सकते हैं आप। मैंने था तो डाल दिया, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने इसमें डालना ही है। अब यहाँ आपने जितना भी पानी है, एक्स्ट्रा पानी वो सुखा लेना है और इसे इतना पकाना है कि इसका जो तेल है वो सरफेस पर आ जाए और हमारी रेसिपी जो है वो बनकर तैयार होगी। बहुत मज़ेदार जाय और बहुत जायके वाला बनता है ये स्ट्यू। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि लेटेस्ट आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और हाँ, अगर आप मेरी किसी रेसिपी को ट्राई कर रहे हैं तो मुझे इसका रिव्यू ज़रूर दीजिए। ये हमारी जो रेसिपी है बनकर तैयार हो गई mutton stew की। गार्निश कर दीजिए कुछ हरे धनिया के साथ और सर्व कीजिए गर्मा गर्म रोटी नान के साथ, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर आप इसमें कुछ gravy करना चाहें तो थोड़ा सा आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए और आपकी gravy जो है वो बनकर तैयार हो जाएगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।